सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में भी। आज के इस वीडियो में बात करेंगे रेलवे स्टॉक्स को लेकर। आप लोग देखो कि रेलवे स्टॉक्स हमें कुल मिलाकर गिरावट में दिखाई दे रही हैं। एक दो स्टॉक पॉजिटिव है, वहां पर भी कुछ ना कुछ खबरें आई हैं उसी वजह से भाई, ठीक है। सबसे पहले आप लोग देखो कंटेनर कॉर्पोरेशन है, यहाँ पर भी गिरावट है। BEML में तेजी है 1 से 1.5% के आसपास। इरकॉन इंटरनेशनल में 2% की गिरावट और IRFC में भी 2% की गिरावट। सबसे ज़्यादा जो टूटे हैं IRFC and Ircon international, ठीक है, रेलवे सेक्टर के अंदर। उसके बाद आप लोग देखोगे भी रेल विकास निगम लिमिटेड, इसमें भी हल्की फुल्की करेक्शन है। और रेल टेल कॉर्पोरेशन में भी 1.5% के आसपास, टेक्समैको रेल में भी 1% के आसपास। फिर टीटागढ़ रेल सिस्टम हमें पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। RITES लिमिटेड में भी 2% के आसपास की तेजी है। तो आप लोग देखोगे भी RITES लिमिटेड को लेकर एक बड़ी खबर आई है, जिसके बाद ये स्टॉक बिल्कुल पॉजिटिव अभी के टाइम है। और रेल विकास निगम लिमिटेड को लेकर भी आपको पता होगा खबर आई है। खबर क्या है, एक तो आप लोग देखोगे 439 करोड़ के ऑर्डर को लेकर आई है। ये ऑर्डर कंपनी ने I think 24 अप्रैल को ही बता दिया था अभी इसके बारे में, ठीक है। तो इसको लेकर परेशान नहीं होना है या फिर इसको लेकर ज़्यादा खुशी भी नहीं बनानी है, ठीक है। तो दोबारा ऑर्डर नहीं मिला, ये पहले वाले ऑर्डर को लेकर ही जो है यहाँ पर रिपीट किया गया है, ठीक है। तो ये 339 करोड़ का, 439 करोड़ का पहले ऑर्डर मिल गया था कंपनी, 24 अप्रैल को ही बता दिया था इसने इसके बारे में। उसके बाद आप लोग देखोगे कंपनी ने एक और क्या अनाउंसमेंट की, कंपनी ने अनाउंसमेंट की डिविडेंड को लेकर, और इसके जो है आप लोग देखोगे रिजल्ट्स को लेकर। कंपनी फाइनल डिविडेंड आपको देगी, साथ में कंपनी अपने 15 तारीख को, जी हाँ 15 मई को अपने रिजल्ट डिस्क्लोज करेगी। और बता दें जो IRFC है, RVNL है, Ircon, इनके जो रिजल्ट्स है वो सेम डेट के आसपास ही रहते हैं, एक दो दिन आगे पीछे हो जाते हैं। लेकिन Ircon, IRFC और रेल विकास निगम लिमिटेड के अगर आप लोग रिजल्ट्स देखोगे तो यही आप लोग देखो 14-15 के आसपास ही देखने को मिले, यानी कि उसी वीकेंड में आएंगे उसके रिजल्ट्स, ठीक है, वीकेंड के अंदर। तो चलिए भाई अब आपको दिखाते हैं RITES लिमिटेड, इसमें तेजी क्यों बनी, यहाँ पर क्या खबर आई, चलिए वो दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी RITES लिमिटेड ने कल मार्केट क्लोजिंग के बाद, जी हाँ मार्केट क्लोजिंग के बाद एक नोटिस पब्लिश किया, और इस नोटिस के माध्यम से कंपनी ने क्या बताया यहाँ पर देख सकते हो। कंपनी को जो है एक लेटर ऑफ एक्सपेक्टेंस यानी एक्सेप्टेंस यानी कि LOA receive हुआ कहाँ से, बांग्लादेश से। तो बांग्लादेश रेलवे से आप लोग देखोगे कंपनी को एक LOA receive हुआ है, ठीक है। लेटर ऑफ जो एक्सपेक्टेंस है वो यहाँ से कंपनी को रिसीव हुआ है। कंपनी जो है आप लोग देखोगे सप्लाई करेगी 200 ब्रॉड गेज पैसेंजर कैरिएज, ठीक है। तो पैसेंजर कैरिएज जो है यहाँ पर कंपनी करेगी इसको सप्लाई 200। ये बांग्लादेश से मिला बड़ा ऑर्डर अभी इसके अंदर आप लोग देखोगे क्या क्या इंक्लूड है, ड्राइंग वगैरह, पार्ट्स, ठीक है, कैटलॉग हो गया, कैपिटल एंड मेंटेनेंस, स्पेयर्स, ये सब कुछ इसके अंदर जो भी आप लोग देखोगे रहने वाला है। इसे आपको डिटेल में देख लेना, ठीक है। ये ऑर्डर की जानकारी है, हम देखेंगे इसकी कॉस्ट क्या रहेंगी भाई। तो यहाँ से आप लोग देखोगे 11,12,63,998.22 अगर देखा जाए तो ये भाई यूएसडी के अंदर है, ठीक है। ये यानी कि आप लोग देखोगे ये जो दिया गया ना डाटा पूरा का पूरा, ये यूएसडी यानी कि डॉलर के अंदर कंपनी को ऑर्डर मिला, ये बांग्लादेश से, यानी कि डॉलर के अंदर वहाँ से जो है लेन देन हुआ है, इतना बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला है 11,12,63,998 डॉलर का। और इस ऑर्डर के बाद आप लोग देखोगे स्टॉक में रही है ये तेजी, तो इसके अंदर ये खबर आई है भाई, ठीक है। 200 जो ब्रॉड गेज है पैसेंजर कैरियर, वो कंपनी जो है सप्लाई करेगी, ठीक है, बांग्लादेश को। तो ये बड़ी अच्छी खबर आई थी हुई नजर आई है। और कितने टाइम में करेगी भाई इसका जो अभी डाटा दिया गया 36 महीने में, यानी कि 3 साल में। तो चलिए अब देख लेते हैं अभी इन शेयरों के साथ साथ जो IRFC है, ठीक है, क्यों टूटा, Ircon क्यों टूटा, उसके बारे में बताते हैं। अब सभी के मन में आएगा अभी Ircon इंटरनेशनल 2% के करीब क्यों फिसला, इसको तो 1198 करोड़ का ऑर्डर मिला था। आप लोगों ने एक चीज़ नोट की होगी, जो स्टॉक है चला था 215 रुपये के आसपास से, ठीक है, 215, इससे पहले भी स्टॉक नीचे से आया था, अभी 177 180 के आसपास चला गया था मार्च महीने में, बहुत बड़ा फॉल बना। और वहाँ से जो स्टॉक है वो आप लोग देखो 252 के हमारे टारगेट थे, अचीव हुए। उसके बाद आप लोग देखोगे अच्छा ऑर्डर कंपनी को मिला, ऑर्डर के बाद जो ना भी ऊपर में 280 रुपये तक के जाने के चांस थे, लेकिन नहीं गया। 270 के आसपास स्टॉक में फिर से हमें ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। तो यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग के कारण यहाँ पर आई है गिरावट, ठीक है। और सेम IRFC है भाई, IRFC के अंदर भी आप लोग देखोगे भी अभी पीछे की अगर बात करें तो लगभग 140 रुपये के आसपास स्टॉक गया था। ये तो अभी प्रीवियस वीक की बात अभी, या उससे पहले अगर आप लोग देखोगे स्टॉक ये भी नीचे से आया था अभी 120-25 के आसपास से, और वहाँ से स्टॉक पहुंचा ऊपर में 160 तक। तो क्या यहाँ पर भी प्रॉफिट बुकिंग नहीं होगा? तो ये प्रॉफिट बुकिंग के कारण ही हमें दबाव देखने को मिल रहा है। रेल विकास निगम लिमिटेड में भी सेम कंडीशन है, प्रॉफिट बुकिंग के कारण दबाव है, जबकि मार्केट में काफ़ी शानदार रैली है। ये रेलवे स्टॉक डाउन है इसी वजह से, क्योंकि इनमें काफ़ी अच्छी रैली बन चुकी है। इसके बाद थोड़ा बहुत प्रॉफिट ले रहे हैं, थोड़ा बहुत यहाँ पर हमें जो ना अभी मोमेंटम बिगड़ते हुए नजर आ रहा है, लेकिन ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ठीक है। 240 का सपोर्ट लेके चलना है Ircon इंटरनेशनल, IRFC 140 का सपोर्ट है, रेल विकास निगम लिमिटेड 180 के आसपास का सपोर्ट है। ये लेवल है। रिजल्ट से पहले I think यहाँ पर जो ना अभी थोड़ा सा सोच विचार करके ही बेचने के बारे में सोचना, अदरवाइज आगे देखेंगे रिजल्ट्स कैसे आएंगे। रिजल्ट्स के ऊपर जो से भी कोई भी अपडेट आएगी निकल कर वो आपके साथ जरूर साझा करेंगे। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखें। Thank you for watching the video.